नमस्कार दोस्तों, मोबाइल फ़ोन से online teaching video YouTube के लिए, फेसबुक पेज के लिए या किसी एप्लीकेशन के लिए कैसे रिकॉर्ड करें, तो आप इस video को पूरा देखिए। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपके पास अभी स्टार्टिंग में नया मोबाइल नहीं है तो आप अपना पुराना मोबाइल काम में ले सकते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना पुराना मोबाइल लगाया हुआ है और इसमें आपका बहुत अच्छे से रिकॉर्डिंग हो रहा है। तो देख देख पा रहे हैं कि यहाँ पे एकदम अच्छे से क्लियरिटी आएगी आपका। और ये जो मोबाइल है ये आपका वीवो का है, ठीक है, पुराना मोबाइल है, सिंगल कैमरे का मोबाइल है। और यदि आप लेटेस्ट फ़ोन लेना चाहते हैं तो आप दस हज़ार प्लस की कीमत का फ़ोन लें और महंगा फ़ोन लेंगे तो और भी अच्छा क्लियरिटी आएगा। अब देखिए, ठीक है, ये तो फ़ोन की बात कर ली और ये ठीक है, ये सब हो गया। अब बात करते हैं वाइट बोर्ड की। तो देखिए वाइट बोर्ड जो हमारा है वो आपका दोस्तों फोर बाई थ्री का है। अब मोबाइल फ़ोन को मैंने यहाँ पे कैसे रख रखा है, देखिए मैंने जो कैमरा स्टैंड लिया स्टार्टिंग में वो मुझे पता नहीं था और तो मैंने छोटा खरीद लिया, यानी मेरा हो सकता है बजट कम हो, तो साढ़े चार सौ रुपये का ये दोस्तों आपका आता है। इसके ऊपर मैंने मेरा बांध दिया क्या, सेल्फी स्टिक, जिससे कि इसकी हाइट लेवल में हो गई है। अब देखिए यहाँ पे ये तो नकली है, मतलब अच्छा वाला कैमरा स्टैंड नहीं है। ओरिजिनल कैमरा स्टैंड लेंगे तो दोस्तों इसकी उम्र ज़्यादा होगी और ये काफ़ी अच्छा चलेगा। तो ऐसे फोटो प्रो इत्यादि का ब्रांडेड आप कैमरा स्टैंड ले ताकि दोस्तों उसकी उम्र हो और दो तीन साल तक वो कहीं नहीं जाएगा, यानी काफ़ी अच्छा चलेगा। जबकि इसमें दिक्कत क्या आएगी, इसके जो पैर है वो ढीले हो जाएंगे, कभी ये कम हो जाएगा, कभी ये कम हो जाएगा, यानी इसमें आपको आ, परेशानी होगी, आपको परेशान करना शुरू कर देगा। तो ध्यान क्या रखना है, अच्छी क्वालिटी का ही लेना है। ओके, तो ये आप देख पा रहे हैं कि रिकॉर्डिंग हो रहा है। अब चलिए मैं आपको कुछ रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। माइक की बात करें, मैंने माइक कैसा यूज़ किया हुआ है, तो देखिए मैंने जो माइक यूज़ किया है वो आपका केवल और केवल डेढ़ सौ रुपये का माइक है, ठीक है। तो आपको ज़रूरी नहीं कि बोया का एक हज़ार रुपये या बारह सौ रुपये का माइक खरीदें, डेढ़ सौ रुपये का माइक खरीद लो। और ये साढ़े चार सौ का कैमरा स्टैंड यदि नहीं खरीदते हैं तो ये जो सेल्फी स्टिक है इसको आप अपनी कुर्सी पर बांध सकते हैं। जैसे कुर्सी लगाओ और यहाँ पे अपनी सेल्फी स्टिक को बांध दो। सेल्फी स्टिक को इस पे बांध के स्टार्टिंग में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, हमने भी ऐसा ही किया था। और व्हाइट बोर्ड की बात करें तो आपके पास कोई कीले वगैरह नहीं है स्टार्टिंग में, तो इस प्रकार से देख पा रहे हैं कि डोरी से हमने यहाँ पे बांध रखा है। अब एक सबसे बड़ी दिक्कत आती है दोस्तों लाइट की प्रॉब्लम। तो लाइट में यदि आपको सनलाइट अवेलेबल है, जैसे हम सनलाइट में शूट कर रहे हैं और यहाँ पे एक हल्का सा ट्यूबलाइट हमने ऊपर लगा रखा है, तो ये लाइटिंग का सोल्यूशन है। और आपका रूम ऐसे खुले में नहीं है, यानी अंदर में है, तो उसके लिए क्या करें दोस्तों, एलईडी बल्ब लगा दे दो तीन। इसके लिए दोस्तों आपको थोड़ा खर्चा तो करना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। देखिए तीन सौ सॉरी तीस वाट का एलईडी बल्ब आता है, बड़ा वाला बल्ब आता है, आप देखेंगे, ठीक है। और उसके अलावा यदि वो नहीं लगाते हैं तो आप दो एलईडी बल्ब लगा दें, कितना, तेईस तेईस वाट का, लेकिन बीस वाट प्लस का ही एलईडी बल्ब लगाएँ। ऐसा नहीं कि आप 10-12 वाट का एलईडी बल्ब लगा दें, उससे दोस्तों कोई लाइट नहीं होने वाला है, कोई आपका क्लियरिटी नहीं आने वाला है। अब आप काफ़ी अच्छे मोबाइल से रिकॉर्डिंग करें, उसके बाद क्लियरिटी नहीं आ रहा, तो उसका एक ही कारण होता है, आपका जो लाइटिंग व्यवस्था वो अच्छा नहीं है। तो लाइटिंग व्यवस्था kaise kare दोस्तों, इस बोर्ड की हाइट्स के ऊपर लगाएँ अपने एलईडी बल्ब, जिससे क्या होगा, सामने यदि आपने एलईडी बल्ब लगा दिया तो इस पर आपका एलईडी बल्ब दिखेगा, ठीक है, यानी सामने से चमक आएगी और कैमरे में आएगी, मोबाइल में आएगी, तो आपका क्लियरिटी और इफेक्ट होगा। ऊपर हाइट लगाने से क्या होगा, लाइट आपकी फैल के आएगी ऐसे, तो यहाँ पे आपका व्हाइट बोर्ड एकदम अच्छे से हो जाएगा और सामने अच्छे से रिकॉर्डिंग होगी। उसके अलावा आप एलईडी बल्ब की हाइट ऊपर नीचे करके, आगे पीछे करके खुद चेक करके लगाएँ कि कौन से एंगल पे लाइट को रखने से आपका कैमरा क्वालिटी अच्छा आ रहा है। ओके, और जो अभी आप रिकॉर्डिंग देख रहे हैं यह सैमसंग का बीस हज़ार प्लस कीमत का मोबाइल फ़ोन है, तो इसमें आपको ऐसे अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी। हाँ, इसकी भी क्वालिटी ठीक है, स्टार्टिंग के लिए ठीक है, लेकिन इसमें दोस्तों आपको इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिलेगी जितनी कि अभी आप इसमें देख रहे हैं, ठीक है, मेरे वाले फ़ोन में। और इससे आप लाइव स्ट्रीम इत्यादि भी कर सकते हैं, लाइव स्ट्रीम करने का बहुत फ़ायदा है। अब बात करते हैं, एक दिक्कत आती है कि दोस्तों आपका video बहुत ज़्यादा एमबी का बन जाता है, ठीक है। इस समस्या का क्या समाधान है? इस समस्या का समाधान है दोस्तों, जो आपका हाई इफिशिएंट सीएनसी मोड आपको दे रखा है अपने कैमरे में, वो ऑन कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपका ओपन कैमरा इत्यादि हो गया, ठीक है, उनमें आपको बिट रेट चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, तो आप अपनी video रिकॉर्डिंग कम बिट रेट पे चेंज कर सकते हैं। उसके अलावा आप अपने video को कंप्रेस कर सकते हैं। ओके, तो जैसे कंप्रेस के लिए आप अपना पावर डायरेक्टर एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं, काइन मास्टर यूज़ कर सकते हैं, और video कंप्रेसर डायरेक्ट एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएंगे, उनको आप यूज़ करके है जो अपना video का एमबी कम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आपके पास वाईफाई की सुविधा उपलब्ध है तो आपका महीने का पाँच सौ रुपये का, जैसे जयपुर इत्यादि सिटी में आपको अनलिमिटेड इंटरनेट मिल जाता है। तो दोस्तों वहाँ पे वाईफाई है तो आप फोर के video अपना मोबाइल से रिकॉर्ड। यहाँ पे व्हाइट बोर्ड का साइज आपको कम से कम कितना लेना है, देखिए ये आपका फोर बाई थ्री का व्हाइट बोर्ड है, इससे आपको व्हाइट बोर्ड बड़ा ही लेना है, फोर बाई थ्री का कम से कम लेना है। तो आप गलती क्या कर सकते हैं, स्टार्टिंग में टू बाई थ्री का ले लेंगे तो दोस्तों ये आपका व्हाइट बोर्ड बिल्कुल छोटा आएगा और आपका एकदम अच्छे से नहीं आएगा, यानी video बहुत नज़दीकी से शूट करना पड़ेगा। नहीं, यदि आप दूर से शूट करेंगे तो केवल इतना छोटा सा व्हाइट बोर्ड आएगा जो कि एक प्रोफेशनल लुक नहीं देगा।
और हालाँकि ये भी इतना अच्छा खास लुक नहीं दे रहा है, आपके पास बहुत बड़ा व्हाइट बोर्ड होना चाहिए। आप इसके लिए क्या करें, एनालाइज करें। जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है अच्छे, जिनके video चल रहे हैं, उनको ध्यान से देखें कि उनके व्हाइट बोर्ड इतने सुफिशिएंट बड़े होते हैं कि साइड का बैकग्राउंड नहीं आता, केवल teaching में केवल और केवल आपका क्या आता है, व्हाइट बोर्ड आता है। यदि आपका बैकग्राउंड अच्छा नहीं है दीवार का, तो उस समस्या का समाधान क्या है, अपना व्हाइट बोर्ड का साइज बड़ा इतना ले लो कि आपका केवल और केवल video में व्हाइट बोर्ड आए। अब बात करें कि कौन से टॉपिक पे बनाएं, video का टाइटल कैसे डालें, डिस्क्रिप्शन कैसे डालें, तो इसके लिए दोस्तों आप अपना टॉपिक पहले YouTube पर सर्च करें और गूगल पर सर्च करें कि उससे रिलेटेड क्या-क्या टाइटल लगाए हुए हैं। गूगल जैसे ट्रेंड्स हो गया, गूगल एडवर्ड हो गया, YouTube टैग, टैग के जो एप्लीकेशन है वहाँ पे उस टॉपिक को सर्च करके पहले देखें कि कौन-कौन से टाइटल है, कौन-कौन से हेडिंग है, उनको अपने टाइटल में डालें। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपने वहाँ पे जो जो स्टेप फॉलो किए उसके बारे में थोड़ा बहुत आप जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आपने जो टाइटल डाला है वो डायरेक्ट कॉपी करके डाल दें अपने डिस्क्रिप्शन में। और उसके अलावा हैशटैग लगाना ना भूलें। अपना जैसे फेसबुक अकाउंट हो गया, टेलीग्राम अकाउंट हो गया, गूगल का कोई आपका अकाउंट है, उन सब की लिंक है जो नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देनी चाहिए, उसका भी आपको बेनिफिट मिलता है। यानी सपोज करो आपका आने वाले कुछ महीनों में चैनल बहुत ज़्यादा फेमस हो जाता है, तो उसके साथ साथ आपके फेसबुक पर भी फॉलोअर्स बढ़ेंगे, फेसबुक और टेलीग्राम से भी आपके लोग जुड़ेंगे। तो ये दोस्तों स्टार्टिंग में आप सब, सब कुछ एक साथ मैनेज करके चलते हैं तो दोस्तों आपको काफ़ी सारा बाद में टाइम बचेगा और आपका एक प्लानिंग वर्क होना चाहिए। कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं तो उस पर आप लगातार कितने video बना सकते हैं, उस टारगेट को ध्यान में रखते हुए आपको किसी भी टॉपिक की शुरुआत करनी चाहिए और उस टॉपिक पर video बनाना चाहिए जिसके आप सबसे ज़्यादा एक्सपर्ट है, जिसको आपने सबसे ज़्यादा आज तक पढ़ा। ऐसा नहीं कि अभी मैं देख रहा हूँ, मैंने कोई video देखा उसमें मिलियन में व्यूज़ है तो मैं वो बनाने लग जाऊँ, ऐसा नहीं करना दोस्तों। हम जिसके एक्सपर्ट हैं, हम जो कर सकते हैं वही करना चाहिए। और हमारे फील्ड में भी आप देखेंगे कि बहुत से लोग सक्सेस है, जो आप जिस सब्जेक्ट के आप एक्सपर्ट है उसके भी आपको यहाँ पे अच्छे व्यूज़ वाले वीडियोस मिल जाएंगे। धन्यवाद, अगले video में फिर मिलते हैं।